Hello my dear students, welcome to Shivkirpa study point and I am your Kripa ma'am. Dear student, आज हम अपनी सेवन्थ क्लास की honeycomb बुक की थर्ड चैप्टर की जो पोइम है द शेड, उसका सॉल्यूशन देखेंगे। इसका जो एक्सप्लेनेशन है वो मैं पहले करवा चुकी हूँ। अगर आपने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहाँ जाके आप चेक कर सकते हैं। आज हम देखेंगे इसका जो सॉल्यूशन है, क्वेश्चंस क्या हैं, उनके आंसर्स कैसे देंगे, वो सब आज हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। तो देखिए क्वेश्चन फर्स्ट क्या है। क्वेश्चन फर्स्ट में है आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। जो क्वेश्चंस हैं उनके आप आंसर दीजिए। पहला क्वेश्चन है who is the speaker in this poem. इस पोइम का जो स्पीकर है, इस पोइम को जो बोलने वाला है वो कौन है। तो देखिए answer, the speaker in this poem seems to be a little boy. एक छोटा बच्चा इसका स्पीकर प्रतीत हो रहा है, क्योंकि छोटा बच्चा था तभी तो वो वहाँ से, वहाँ जाने से डर रहा था ना। तो the speaker in this poem seems to be a little boy. इसका जो स्पीकर है, वक्ता है, वो एक छोटा बच्चा लग रहा है। The poet Frank Flynn who talking about a shed, जो अपना कवि है फ्रैंक फ्लोइन, वो बता रहा है अबाउट ए शेड, एक छप्पर के बारे में, which is at the bottom of the garden, जो कि गार्डन की तलहटी में है, गार्डन के जो नीचे वाला हिस्सा है प्लेन, उसमें है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, is she he afraid और क्यूरियस और both. Is she and he, देखो यहाँ ही और सी दोनों लिखे हैं क्योंकि पोइम में हमें ये नहीं पता कि जो छोटा बच्चा ये ब-, सब बातें बता रहा है वो ही है, लड़का है या फिर लड़की है। तो यहाँ पे क्वेश्चन में पूछा है कि वह जो अपनी बातें बता रहा था वो अफ्राइड डरा हुआ था, क्यूरियस या फिर वह उत्तेजित था, था, उत्साहित था, और बोथ या फिर वो दोनों ही था। आंसर देखिए, देखो वो डरा हुआ भी था क्योंकि उसको लग रहा था कि वहाँ भूत है, कोई उसको वहाँ से झांक रहा है, और वो उत्साहित भी था वहाँ जाने के लिए क्योंकि वो कह रहा था ना कि एक ना एक दिन तो मैं इसमें ज़रूर झांक के देखूंगा, एक दिन मैं वहाँ ज़रूर जाऊंगा। आंसर कैसे देंगे, he she was both afraid and curious to knowing things. वह जो बोल रहा था वो अफ्राइड भी था और क्यूरियस भी था, दोनों चीज़ें थी। To know what was inside the shed, ये जानने के लिए कि शेड के अंदर, छप्पर के अंदर क्या है। However he passed by the window, जैसे ही वो विंडो के पास से गुजरता था, ऑफ द शेड, छप्पर की, he got a feeling that somebody was staring at him. तो उसे एक फीलिंग आती थी, उसे महसूस होता था कि कोई उसे स्टेयर कर रहा है, उसे घूर रहा है।
However, after describe, uh, describing each part of the shed, हालांकि जो शेड है पोइम अपनी उसका प्रत्येक पार्ट को डिस्क्राइब करने के बाद, वर्णन करने के बाद, which he strange sound and query, जिसमें उसने कहा था कि एक अजीब सी आवाज़ आ रही है भय की। He said that he would go inside the shed one day, फिर भी वह कहता है कि वह एक दिन शेड के अंदर, छप्पर के अंदर जरूर जाएगा। This showed his anxiety but at the same time his fear who is inside it. ये उसकी जो उत्सुकता थी उसको दिखाता है, उसी समय पे ये भी उसको भय था कि अंदर कौन है। He wanted to know whenever his brother has told him, जो उसके भाई ने बताया था, whatever his brother told him, जो उसके भाई ने बताया था वह उसको भी जानने के लिए उत्सुक था। It was true और नॉट, कि ये सच्चाई है या झूठ है। That whether there was any ghost inside the shed और नॉट, क्या उस शेड के अंदर, छप्पर के अंदर कोई घोस्ट है, भूत है या नहीं है। That is why he was a little afraid, यही कारण था कि वह थोड़ा डरा हुआ था। But he had a lot of curiosity, लेकिन जो उसकी उत्सुकता थी वह बहुत ज़्यादा थी, बहुत ज़्यादा उत्सुक था ये जानने के लिए कि अंदर क्या है। थर्ड क्वेश्चन देखिए, what is she he planning to do soon, वह जल्दी ही क्या करने की प्लानिंग बना रहा था। वह जल्दी ही उसके अंदर जाने की प्लानिंग बना रहा था ना शेड के अंदर। तो he is planning to go inside the shed to see what was there inside it. वह अंदर जाने की प्लानिंग बना रहा था ये देखने के लिए कि उसके अंदर क्या है, छप्पर के अंदर क्या है। क्वेश्चन नंबर फोर देखिए, but not just yet, suggest about, uh, doubt, fear, hesitation, laziness और समथिंग एल्स। उसने जो कहा था ना कि लास्ट में मैं अंदर जाऊंगा बट नॉट येट, लेकिन अभी नहीं जाऊंगा, तो इस बात से हमें क्या पता चलता है? क्या उसे डाउट था कोई, या डर था, या फिर हेजिटेशन थी, या फिर वो आलसी था, और या फिर और कोई बात थी? आपको क्या महसूस होता है कि उसने ऐसा क्यों कहा था? Choose the word which seems right to you, वह शब्द चुनिए जो आपको एकदम सही लग रहा हो। Tell other why you choose it, और दूसरों को ये भी बताओ कि तुमने इसे ही क्यों चुना है। देखना आंसर क्या, क्या देंगे हमें। लेजी तो बिल्कुल भी नहीं था, थोड़ा डरा हुआ था ना। आंसर देखो, बट नॉट जस्ट येट, हम, मैं अभी नहीं जाऊंगा। सजेस्ट that Ridiculousness the poet had going inside that shed. वो दिखाता है कि जो पोइट है अपना, वो छप्पर के अंदर जाना चाहता था। Though he was quite confident that there was no ghost inside the shed, क्योंकि उसे क्वाइट कॉन्फिडेंस, पूरा विश्वास था दैट कि देयर वाज नो घोस्ट, वहाँ कोई भूत नहीं है, इनसाइड द शेड, छप्पर के अंदर। That the story of the ghost told by her brother, his brother were all lies. जो कहानी टोल्ड बाय हिज ब्रदर, उसके भाई ने बताई है, वर ऑल लाई, वह पूरी तरह झूठ थी। He also knew that there were no spider on the web of the main door. वह यह भी जानता था कि वहाँ कोई स्पाइडर नहीं है, कोई मकड़ी नहीं है, ऑन द वेब, जाले में, ऑफ द डोर, दरवाजे के। However he had some fear, हालाँकि उसको कुछ डर था। Could not collect enough courage, और वह बहुत ज़्यादा साहस को कलेक्ट नहीं कर पा रहा था, इकट्ठा नहीं कर पा रहा था, to go inside the shed, छप्पर के अंदर जाने के लिए। So he hesitated to go inside, इसलिए वह हेजिटेट था अंदर जाने को। Though thought that soon he will go inside, थोड़ा थॉट किया उसने, सोचा उसने कि वह जल्दी ही अंदर जाएगा शेड के, छप्पर के, but was unable to go there, लेकिन अभी वह वहाँ जाने के लिए योग्य नहीं था, अभी उसे वहाँ जाने से डर लग रहा था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, is there a room in your house और a house in your neighbourhood locality where you would rather not go alone? Is there a room, क्या वहाँ कोई कमरा है, इन योर हाउस, क्या तुम्हारे घर में कोई कमरा है, या तुम्हारे आस पड़ोस में, या जहाँ तुम रहते हो वहाँ पे कोई ऐसा घर है जहाँ तुम अकेले नहीं जा सकते, नेवर एट नाइट, और रात को तो बिल्कुल भी नहीं जा सकते। If there is such a place, अगर ऐसा कोई जगह है तुम्हारी कहानी में, तो, अ, story to go with it, तो इसके साथ तुम एक कहानी लिखो। Let other hear all about it, दूसरों को भी ये सब सुनाइए। आंसर कैसे देंगे? आंसर में हम यही बताएँगे कि हाँ, नो तो नहीं कह सकते, अगर कह दिया कि नहीं कोई घर ही नहीं है जहाँ हमें जाने से डर लगता हो, तो फिर आंसर आगे कैसे देंगे, एक्सप्लेन कैसे करेंगे, स्टोरी कैसे लिखेंगे। इसलिए हम कहेंगे कि यस ऐसा तो घर है, और फिर आस पड़ोस में देखो कि कौन सा ऐसा घर है, अ, जहाँ जाने से तुम्हें डर लगता है, क्यों लगता है, उसके बारे में सब कुछ बताओ। आंसर देखो, there is a store room, यहाँ एक स्टोर रूम है, in the house in the backyard, घर के बैकयार्ड में जो पीछे वाला हिस्सा होता है वहाँ एक स्टोर रूम है, which is little away from the main house, जो कि हमारा मुख्य जो घर है उससे थोड़ा दूर है। We use it for storing all unused and unwanted things, हम इसका सभी अनवांटेड बेकार की चीज़ों का यूज़ करने के लिए बेकार की चीज़ों को स्टोर करने के लिए यूज़ करते हैं। I feel I also feel afraid going there at night मैं वहाँ रात को जाने से भी डरता हूँ। And I also don't have courage to go there और मुझे वहाँ जाने का साहस नहीं है। वंस एक बार I went there to bring my ball मैं वहाँ अपनी बॉल लेने के लिए गया which went there when I was playing in the garden जो वहाँ चली गई थी जब मैं अपने गार्डन में, बगीचे में खेल रहा था। आई गोट ए फीलिंग मैंने महसूस किया that I am being followed by someone कि कोई मेरा पीछा कर रहा है। I am being followed मेरे कोई पीछे आ रहा है। And I started screaming loudly तो मैंने फिर स्क्रीम करना शुरू कर दिया ज़ोर ज़ोर से चिल्लाना शुरू कर दिया। माई मदर केम रनिंग मेरी माँ दौड़ती हुई आई and help me to find my ball और मेरी बॉल को प्राप्त करने में, बॉल को ढूँढने में मेरी मदद की। तो प्यारे बच्चों, ये अपनी द शेड पोइम है, उसका सॉल्यूशन है। आई होप आपको सब कुछ अच्छे से क्लियर हो गया है। और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो एक लाइक कर दीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। पास में जो बेल आइकन आएगा उसको ऑल पे सेट कर लेना। Thank you for watching. Have a great time.